Hi everyone, welcome to Home Science Education. Home Science Education में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कार्बोहाइड्रेट, जिसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे कार्बोहाइड्रेट के कार्य, कार्बोहाइड्रेट की कमी के प्रभाव, कार्बोहाइड्रेट की अधिकता के प्रभाव। पहला टॉपिक है हमारा कार्बोहाइड्रेट के कार्य। कार्बोहाइड्रेट के कार्य जो है उसमें है नंबर एक, शरीर को ऊर्जा देना। कार्बोहाइड्रेट का मुख्य कार्य है ऊर्जा देना। एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट चार कैलोरी ऊर्जा देता है। कार्बोहाइड्रेट युक्त पदार्थ किसी भी रूप में लिया जाए, लेकिन उसका जो डाइजेशन होता है, डाइजेशन के बाद वह ग्लूकोज में ही कन्वर्ट हो जाता है। और यह जो ग्लूकोज होता है रक्त के द्वारा एब्जॉर्ब होकर के हमारी बॉडी की जो सेल्स होती हैं वहाँ तक पहुँचता है। और फिर यह ऑक्सीजन की उपस्थिति में ज्वलन क्रिया के द्वारा ऊर्जा और कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। बचा हुआ जो ग्लूकोज होता है वो ग्लाइकोजन के रूप में लीवर तथा मसल्स में डिपॉजिट हो जाता है, जो पुनः आवश्यकता पड़ने पर यह जो ग्लाइकोजन होता है वो ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाता है। नंबर दो है प्रोटीन को ऊर्जा का कार्य करने से रोकना। भोजन में कार्बोहाइड्रेट, यदि भो, हमारे भोजन में कार्बोहाइड्रेट या वसा कम हो या नहीं होते हैं तो ऊर्जा देने का कार्य जो होता है वो प्रोटीन को करना पड़ता है, जबकि प्रोटीन का मुख्य कार्य ऊर्जा देना नहीं है। इसका मुख्य कार्य शरीर की वृद्धि एवं विकास करना। जब प्रोटीन अपना मुख्य कार्य छोड़कर ऊर्जा देने का कार्य करने लगता है तब शरीर की वृद्धि रुक जाती है। अतः जब हमारे भोजन में कार्बोहाइड्रेट पर्याप्त मात्रा में होता है तो प्रोटीन अपना मुख्य कार्य शरीर निर्माण कार्य करने के लिए स्वतंत्र होता है। कार्बोहाइड्रेट के कार्य में थर्ड पॉइंट है शरीर में वसा की उपयोगिता को बढ़ाता है। जो कार्बोहाइड्रेट होता है फैट के यूटिलाइजेशन को बढ़ाता है। इसके अंतर्गत हम बताते हैं आपको कि क्या होता है। वसा के ऑक्सीकरण के लिए कुछ कार्बोहाइड्रेट की आवश्यकता होती है। यदि कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कम होती है तो वसा का ऑक्सीकरण प्रभावित होता है, जिसके परिणामस्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड और जल में वसा का परिवर्तन नहीं हो पाता है, जिसके परिणाम स्वरूप कीटोन की मात्रा रक्त में बढ़ जाती है। कीटोन की मात्रा बढ़ने से ब्लड जो होता है हमारा वो एसिडिक हो जाता है और मधुमेह की बीमारी में ग्लूकोज यूरिन के साथ बाहर निकल जाता है। जब रक्त में कीटोन बढ़ जाते हैं तो जब डायबिटीज़ होता है तो उसमें ब्लड में जो होता है वो कीटोन बढ़ जाते हैं और यह जो है कीटोसिस कहलाती है। नंबर चार है कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाना। कार्बोहाइड्रेट का जो डाइसैकेराइड का लैक्टोज होता है वो इंटेस्टाइन की कोशिकाओं कोशिकाओं में कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाता है।
पांचवा पॉइंट है बहुअणुवीय शर्करा। बहुअणुवीय शर्करा जैसे जिसको कहते हैं पॉलीसैकेराइड, उसका जो सेल्यूलोज होता है वह पेट को साफ रखता है। यह कब्ज के रोगी के लिए उपयोगी होता है। रेशेयुक्त भोज्य पदार्थ जो होते हैं बड़ी आंत की मांसपेशियों के फैलने तथा सिकुड़ने की गति को भी तेज बनाते हैं, जिससे मल का निस्तारण ठीक प्रकार से होता है। रेशे युक्त भोज्य पदार्थ न केवल पेट साफ रखते हैं बल्कि हृदय रोग के रोगियों के लिए भी फायदेमंद है। नेक्स्ट है आ, कम रेशेयुक्त भोज्य पदार्थ जो होते हैं वो प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट तथा वसा की मात्रा को बढ़ाते हैं, जबकि अधिक रेशेयुक्त भोज्य पदार्थ इन तीनों के स्तर को कम करते हैं। हार्ट डिजीज़ में क्या होता है, कोलेस्ट्रॉल के हार्ट डिजीज़ जो होती है वो कोलेस्ट्रॉल के बढ़ने के कारण होती है। कोलेस्ट्रॉल जो होता है एक प्रकार का फैट होता है। छठा पॉइंट है छठा पॉइंट है उपयोगी बैक्टीरिया के उत्पादन में सहायक। छोटी आंत में कुछ ऐसे जीवाणु पाए जाते हैं जो विटामिन बी समूह का निर्माण करते हैं। इन जीवाणुओं को जीवित रहने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जो उसे यहाँ लैक्टोज द्वारा मिलती है। लैक्टोज कम घुलनशील होने के कारण छोटी आंत में अधिक समय तक रहता है। जिस लैक्टोज का यहाँ पाचन नहीं होता है उसे कुछ जीवाणु जो होते हैं लैक्टिक एसिड में बदल देते हैं। इसी प्रक्रिया से दूध और दही में, दूध जो होता है वो दही में बदल जाता है, जिससे आंत में अम्ल की मात्रा बढ़ जाती है, जिसके कारण लैक्टोबैसिलस जीवाणु बनते हैं, जो माँ के दूध के माध्यम से बच्चे के शरीर में पहुंचकर हानिकारक बैक्टीरिया को बच्चों के शरीर में बढ़ने से रोकते हैं। अब हम पढ़ेंगे कार्बोहाइड्रेट की कमी के प्रभाव। हमारे भोजन में कार्बोहाइड्रेट युक्त पदार्थ अधिक होते हैं, अतः कार्बोहाइड्रेट की कमी तो नहीं होना चाहिए, किंतु कुछ कारण हैं जो हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट की कमी उत्पन्न कर देते हैं। जैसे है जन्म से ही शारीरिक रूप से कमज़ोर होना, और पाचन संस्थान संबंधी विकार से भूख नहीं लगती है या भूख लगती है परंतु खाए गए भोजन का डाइजेशन सही से नहीं हो पाता है। और नेक्स्ट है विटामिन बी की कमी से भी भूख नहीं लगती है। भूख न लगने से जब मनुष्य कुछ खाता है या नहीं खाता है तो शरीर में कार्बोहाइड्रेट की कमी हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, वजन कम होने लगता है। कार्बोहाइड्रेट की कमी होने के कारण ऊर्जा देने का कार्य जो होता है वो प्रोटीन को करना पड़ता है, और प्रोटीन अपना महत्वपूर्ण कार्य जो होता है शरीर का विकास करना वो नहीं कर पाता है, जिससे क्या होता है थकान और कमजोरी महसूस होने लगती है। व्यक्ति घबराहट महसूस करता है तथा उसका स्वभाव जो होता है वो चिड़चिड़ा हो जाता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता में भी कमी आ जाती है और व्यक्ति जो होता है जल्दी जल्दी बीमार होने लगता है। अब हम पढ़ेंगे कार्बोहाइड्रेट की अधिकता के प्रभाव। अब हम पढ़ेंगे कार्बोहाइड्रेट की अधिकता के प्रभाव। जिस प्रकार कार्बोहाइड्रेट की कमी जो है हानिकारक प्रभाव हमारे शरीर पर डालता है, उसी प्रकार कार्बोहाइड्रेट की अधिकता भी हमारे शरीर को प्रभावित करती है। अब वो अधिकता हमारे शरीर को कैसे प्रभावित करती है उसको हम देखते हैं। कार्बोहाइड्रेट की अधिकता से क्या होता है, डायबिटीज़ की और हार्ट डिजीज़ हो जाती है।
अधिक कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन का सेवन करने से ओबेसिटी रोग हो जाता है, क्योंकि अधिक कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन का सेवन करने से अतिरिक्त जो ग्लूकोज होता है ग्लाइकोजन के रूप में यकृत तथा मांसपेशियों में जमा होने लगता है। यही ग्लाइकोजन वसा के रूप में जमा होने लगता है, जिससे मोटापे की समस्या उत्पन्न हो जाती है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। धन्यवाद।